बहुत सारे लोग खुद से multivitamin लेते हैं। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि जनरल वीकनेस है, एक एज हो गई है तो कुछ विटामिन्स या calcium या iron ले लेते हैं। तो आखिर multivitamin लेना कितना सुरक्षित है, कितना सही है और ख़ुद से multivitamin लेने के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, तो ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आ, देखो, मैं एक सीधी सी बात सदा आपको बोलता हूँ कि जब तक आपको ज़रूरत ना हो, जब तक आपका डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब ना करे, तब तक कोई भी दवाई किसी भी फॉर्म में नहीं लेनी चाहिए। वो आयुर्वेदिक हो, वो होम्योपैथिक हो या वो मॉडर्न मेडिसिन हो। देखो, दवाई दवाई होती है, केमिकल केमिकल होता है, नो मैटर वो किस सोर्स से प्रोसेस किया गया है, नो मैटर उसमें क्या डाला गया है, लेकिन कोई भी दवाई प्रिजर्वेटिव्स के बगैर या एडिशनल जो फ्लेवर्ड होता है उसका, जो उसको हम टेस्ट डेवलप जो करते हैं, वो हो नहीं सकता जब तक कि उसमें कुछ प्रिजर्वेटिव्स, कुछ केमिकल नहीं डाला जाएगा, पहली बात। और दुनिया में कोई भी दवाई अभी तक भी ऐसी नहीं है जिसका कोई SIDE EFFECT ना हो। इफ़ेक्ट है तो SIDE EFFECT ज़रूर होगा, कम या ज़्यादा। जो लोग ये बोलते हैं ये इसका SIDE EFFECT नहीं है, वो लोग या तो जानकार नहीं है या उन्होंने रिसर्च नहीं पढ़ी है या फिर वो आपको मिसगाइड कर रहे हैं। हर चीज़ के अपने SIDE EFFECT और इफ़ेक्ट दोनों ही होते हैं। हाँ, ये इस पर बात हो सकती है कि इस आ, के SIDE EFFECT ज़्यादा है या कम है। किसी के SIDE EFFECT लाइफ थ्रेटिंग होते हैं, किसी के SIDE EFFECT लाइफ थ्रेटिंग तो नहीं होते, लेकिन वो मेटाबॉलिक चेंज पैदा करते हैं, मोटापा लाते हैं, आपकी गट के हेल्थ को बदल देते हैं, आपके भूख प्यास को बदल देते हैं, या फिर आपकी बॉडी में वो फैट का डिपोजिशन बढ़ा देते हैं। तो बहुत सारे SIDE EFFECT हैं जो आपको तुरंत मालूम पड़ेंगे, बहुत सारे SIDE EFFECT हैं जो कुछ टाइम के बाद आपको पता लगेंगे, कुछ SIDE EFFECT ऐसे हैं जो आपको पता ही नहीं लगेंगे, उनको एक डॉक्टर ही समझ सकता है। तो मैं सबसे पहले आपको क्लियर कर दूं कि जब तक नेचुरल सोर्स से आपके पास सब कुछ है तो आप कोई भी टैबलेट या कोई भी केमिकल या कोई भी टॉक्सिन्स मत डालिए। अब बात आती है कि नेचुरली multivitamin क्या है। देखो, नेचुरल मल्टी multivitamin यदि आप यंग एज में हैं और आपको एनर्जी चाहिए तो आप केला खाइए, बनाना लीजिए, मिल्क लीजिए, और ड्राई फ्रूट से बेटर multivitamin कुछ नहीं हो सकता। इसके अंदर अच्छा प्रोटीन होता है, अच्छा calcium होता है, अच्छा iron होता है, अच्छा b12 होता है, अच्छा फॉलेट होता है। और दूसरा, ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं यदि उसको राइट प्रोपोर्शन में लें, आप राइट कॉम्बिनेशन में लें, तो उसके डाइजेशन से कुछ तकलीफ भी नहीं होती है। जैसे कि किशमिश है आपका, अखरोट है आपका, बादाम है, और आपका खजूर है, तो ये सब आप ले लीजिए, ये आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगा। एक multivitamin टैबलेट और एक calcium और एक iron की टैबलेट के लिए आपको अलग से कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। आप चार बादाम ले लीजिए, चार अखरोट ले लीजिए, चार काजू ले लीजिए, चार किशमिश ले लीजिए और चार आप खजूर ले लीजिए। तो इसमें आपको डेली रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक multivitamin की जो आवश्यकता है वो पूरी हो जाएगी। Multivitamins लॉन्ग टर्म लेने के अपने कुछ नुकसान होते हैं, उनको आपको ज़रूर समझना चाहिए। सबसे पहले वो आपकी गट और मेटाबॉलिक हेल्थ को चेंज करते हैं और डिपोजिशन यानी कोलेस्ट्रॉल का जो जमावड़ा है उसको बढ़ाते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। कॉन्स्टिपेशन पैदा कर सकते हैं, डायरिया हो सकता है, इंडाइजेशन डेवलप होगा, ब्लोटिंग होगी, कई बार देखा जाता है कि पेट में दर्द भी आ जाता है। और इंडाइजेशन के साथ साथ देखा ये जाता है कि आपका बाउल का जो पैटर्न है वो बदल गया है। कॉन्स्टिपेशन के साथ साथ आपकी भूख प्यास बदल जाती है और आप कुछ दिन के बाद देखते हैं कि फैटी लीवर या ओबेसिटी आ जाती है ड्यू टू द multivitamin. तो multivitamin आप मत लीजिए अपने से। यदि आप बहुत ज़्यादा वीक हैं और आपको कभी लेना भी पड़े तो आप उसको एक लिमिटेड इंटरवल के बाद लीजिए, एक राइट डोज लीजिए। आप multivitamin का ओवरडोज करना भी आपके लिए डेंजरस हो सकता है। उसके बाद आता है कि मेटाबॉलिक लोड जब एक बार आ जाएगा आपको तो फिर इंसुलिन रेजिस्टेंट या फिर आपको देखा जाता है कि डाइजेस्टिव जो फंक्शन है, जो एंजाइम्स हैं, उसके सिक्रीशन में भी कहीं ना कहीं आप बाधित कर रहे हो उनको। तो मेटाबॉलिक चेंज के साथ साथ वेट गेन और ओबेसिटी और फैटी लीवर एक बहुत कॉमन सी समस्या होती है, क्योंकि यंग एज में हमें कुछ ज़्यादा पता नहीं लगता है। जो लोग बहुत फिटनेस कॉन्शियस हैं या जिम जाते हैं या Exercise करते हैं, वो जनरली calcium या multivitamin या लिव फिफ्टी टू या फिर Evion vitamin E type of the capsules वो ऐड करते हैं अपने आ, मतलब शेड्यूल के अंदर, फूड के अंदर। आ, एक दो महीने या दो चार महीने में शायद बहुत कुछ आपको SIDE EFFECT नहीं दिखाई देंगे, लेकिन यदि आप ये रेगुलर लेते हैं तो फिर आपको SIDE EFFECT आएंगे ही, और वो SIDE EFFECT आपकी लाइफ में बाद में आपको लाइफ स्टाइल डिसीज़ के रूप में सामने दिखेंगे। तो कोई भी multivitamins, कोई भी केमिकल्स, वो स्टीरॉयड हो, पेन किलर हो, एंटीबायोटिक हो, calcium हो, अश्वगंधा हो या कोई भी नेचुरल सोर्स से हो, डोंट टेक जब तक कि आपको आपके PHYSICIAN ना प्रिस्क्राइब करें, जब तक कि आपको कोई इलनेस ना हो, तब तक इन सब दवाइयों का सेवन आपके लिए नुकसानदायक है। वो लॉन्ग टर्म आपके जीवन को खतरे में डाल सकता है, तो आप इससे बचें। Thank you very much and take care yourself.